Yeh Rishta Kya Kehlata Hai सबसे लंबे समय तक चलने वाला टीवी शो है और इसे पिछले पंद्रह सालों से सभी का प्यार मिल रहा है। ये टीआरपी चार्ट पर टॉप फाइव शो में से है। राजन शाही ने 2009 में इस शो से सभी को अपना दीवाना बना लिया था। इस शो की शुरुआत Hina Khan और करण मेहरा के साथ हुई थी। इन दोनों की जोड़ी बिल्कुल नहीं थी और अक्षरा और नैतिक के रूप में सभी के दिलों में खास जगह बना ली थी। आठ लंबे सालों के बाद इस सीरियल में शिवांगी जोशी और मोहसिन खान लीड रोल में थे। कार्तिक और नायरा की कहानी शुरू हुई, लेकिन Hina Khan के बाहर जाने से कई लोग दुखी हुए। हाल ही में राजन शाही को हिना के शो से बाहर होने को लेकर काफी कुछ कहते हुए सुना था। उन्होंने बताया था कि Hina Khan का बाहर निकलना अच्छा नहीं था और उनके बीच कुछ मुद्दे थे। राजन शाही ने कहा कि उन्होंने हमेशा हिना को अपनी बेटी की तरह माना, हालांकि आखिरी में चीजें काफी खराब हो गई। उन्होंने कहा कि हिना मेहनती थी, लेकिन वह स्क्रिप्ट में दखलंदाजी करती थी और इस वजह से ही काफी चीजें खराब होती रही थी। उन्होंने उस घटना के बारे में भी बताया जहां हिना ने एक बार एक सीन करने से इनकार कर दिया था, जिसमें शिवांगी जोशी के साथ उन्हें एक सीन शूट करना था। हालांकि अब Hina Khan ने राजन शाही के दावों पर चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में बातचीत के दौरान बताया कि उन्होंने उनके बारे में कभी भी कुछ नहीं कहा क्योंकि वह उनका सम्मान करती हैं। हिना ने कहा कि उन्होंने उन्हें पहला बड़ा ब्रेक दिया था और उन्हें याद है कि जब उन्होंने Yeh Rishta Kya Kehlata Hai छोड़ा था तो उनके पिता बहुत दुखी थे। Hina Khan ने आगे कहा कि मेकर्स के साथ चीजें अच्छे नोट पर खत्म नहीं हुई, लेकिन अब उनके दिल में भी कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने पिता से वादा किया था कि वह शो से जुड़े किसी भी व्यक्ति के बारे में कुछ भी बुरा नहीं बोलेंगी और इसीलिए वह ऐसा ही कर रही हैं। बता दें कि फिलहाल में Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में समृद्धि शुक्ला, रोहित पुरोहित, गर्विता साधवानी, अनीता राज, श्रुति पवार, संदीप राजौरा, श्रुति रावत नजर आ रहे हैं। सीरियल से जुड़ी और जानकारी के लिए बने रहे instafeed के साथ।